हेलो फ्रेंड्स होग यॉर आर फाइंड तोड़े वियर को इस चैप्टर के अंदर बैसिकली हम यह देखेंगे कि कैसे एक एरिया के लोग कंपोज होते हैं मतब में तुसे कि उनका लिटरेशी डेट क्या है चेंडर रेशो क्या है या किस तरह के उनका मतब एकोनोमिक अक्टिविटीज करते हैं पॉलिटिकल एक्टिविटीज क्या है लेटर सी तो आवर फर्स्ट एडिंगी सेक्स कमपोजिशन सो सेक्स कमपोजिशन रफस्ट तो रेशो बीटूिटिवीन नंबर और फुमेंद अंध मैं इन पोपुलेशन इस गॉर्टा सेक्स ने मेल संस्रेशों कितने मेल हैं कितनी फिमेल पर तो वह देखते हैं कि 510obile in सں देशों कैसी कैसे कैकिश्च इस काया जाता है मेलब्रोर किछ आता है मेल उपर its ऀन्डू थाउसयंड और टामबर ओव मे पर थाउसर्द फिमिल्स ऐसेए वह काउंट किया जाता है कि एक अचार महिलाव पर कितने पूरुश हैं इन इंडिया सेक्स रेशो इस गैलकुलेटीड बायूजिंग फॉर्मूला हमारे यह कैसे निकलता है फिमेल पोकुलेशन अपॉन मेल पोकुलेशन इंटू थाउजन हमारे यह इस तरह से निकलता है और दा नंबर ओ फिमेल पर क्यों क्योंकि इसका मतलब वहां पर उनका एक्सप्लोइडिशन हो रहा है ना वहां पर आज भी कंसर्वेटिव सोच है जहां पर वुमेंस को मैंस के इक्वल अधिकार नहीं दिये जा रहे हैं जैसे केरला का भारत में सबसे अच्छा सेक्स रेशो है 1000 मेल पर 1013 मेल पर हैं कहने का मतलब है कि इससे हमने ये भी पता चलता है कि सोचाइटि आज भी उन कंसर्वेटिव थिंकिंग को ही लेकर बैटी है अगर जेंडर रेशो जैसा एक्स रेशो कम है क्यों क्योंकि यहां सोसाइटि को समझना चाहिए कि मेल और फीमेल बराबर ह वहारा Constitution of India ने इस बात का दिकार देता कि हम सब पराबर है बिल्कुल देता है Such areas are those यह वो इलाकिय जहां पर बुरून हत्यय फिमेल फिटिसाइडस और फिमेल इंफिटिसाइडस शीशु हत्या करते हैं पैदा होने के बाद मार देते हैं और घरेलू इंसा होती है कि बल लड़काई पैदा करना है लाइक उस तरह की वजह से क्या है कि जो यह लोग मेल और फिमेल के बीच का अंतर है वो क्या हो रहा है बढ़ता जा रहा है इवन आप देख लो चाइना ने अपनी one child policy क्यों अबंडन की और two child policy दुबारा से अपना है तो देखो पूरी दुनिया का average भी कम है नो सोनब्बे फिमेल पर थाउजन मेल तो कहने का मतलब क्या है there is need of strong laws the highest sex ratio is लताविया लताविया का highest sex ratio है अगर वहाँ पे 1000 मेल है तो 1187 फिमेल है तो यह अच्छी चीज़ है इससे पता चलता है कि वो society बढ़िया है वहाँ पे फिमेल को जादा हो दिया जाता है मतरम महत्वता दी जाती है या उनकी अधिकार उनको परापत है और lowest का है सबसे कम United Arab Emirates में 468 फिमेल है पर 1000 मेल तो अब देखो United Arab Emirates एक लीच है मतलब पैसा है वहाँ पर फिर भी देखो जेंडर रिश्यो कितना कम है दे सेक्स रिश्यो इस फेवरेबल फॉर फिमेल ही इन 139 कंट्री एक 149 देश में तो यह फेवरेबल है और and unfavorable in the remaining 72 कंट्री लिस्ट यह मतलब फेवरेबल नहीं है क्योंकि 172 मतलब कंट्री के अंदर जो हालात होंगे लोगों के वह पूर होंगे या फिर लोग मेल चाहिए जादा चाहते होंगे यह भी एक कारण हो सकता है यहां पर सबूरत क्या है कि शोचल अभी इस प्रोग्रम चलाए गवर्मेंट इस् सुसाइटी है जो सुसाइटी का दबाव है तो उसकी वजह से मेल चाहिए अगर होती है तो फिर उस तरह मतलब के कहते हैं कि यह क्या हो है लाइक दैट ना मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं पर अधिकतर है ऐसे अधर साइड ग्रेटर पार्ट ओफ यूरोप इंक्लूडिंग फिर मेल्स आर इन माइनोर्टी और यूरोप के अंदर क्या है देखो क्योंकि यूरोप हाइली क्वालिफाइड लोगों का देश है मतलब कि पडेली के लोग बहुत जाग है तो वाँपे फिमेल्स चाहता है मेल्स माइनोर्टी मैं और अगर आप इंडिया के राजिस्थान की बात करो तो देखो सेक्स देशों कि इतना कम है या हर्याना की बात करो अर्याना का सेक्स देशों को सबसे कम है इंडिया के अंदर एज इस्ट्रक्चर इट रिपर्जेंट ता नंबर ओफ प्यूपल ओफ डिफरेंट एज ग्रूप एज इस्ट्रक्चर के अंदर एज पिडामिडा जाता है कि पंदरा से बातरा से उनसट साल के या इस तरह से जो भी है ठीक है अलाज साही जो पॉपुलेशन इन दा एज ग इसाब से आर्टिकल 24 में बताया रहा है छे से 14 साल तक के बच्चों पर चोदा से कम साल तक के बच्चों पर काम करवाना इल्लीगल है और आर्टिकल 21 के ए में राइट टो एजुकेशन दे रखा है जो तोजार डॉं में पास हुआ था कि 6-14 साल तक के बच्चों को कम परसरी एजुकेशन और इवन फंडामेंटल ड्यूटीज में भी डाला गया है इंडियन कॉंस्टिटुशन की 11 फंडामेंटल ड्यूटीज में से भी एक है तो इसलिए हमने आँ 14 साल की जगा 15 साल ली है उमर अबाउ सिक्स्टी एर डिपर्जेंट अन एजिंग पोपुलेशन एंड रिक्वाइर मोर एक्स्पेंटिचर ओन हैथ एंड हैथ केर फैसिलिटी तो साथ साल से उपर के लोगों को दवाईयों की यह इन सब चीजों की ज़्यादा चुरत पड़ती है क्योंकि बोड़ी पर्सेंटेज ओफ में तो अगर हम एज पिरामिट की बात करें तो जो लेफ्ट साइड होती है इसकी प्रसेंटेज ओप में इस ओपिरामिट ओफ नजेश से इसकी चुर्ण है इसकी इनका यहां पर फो फोप पॉपलेशन ग्रूप और यहां पर लौवर एज ग्रूप में इनके पास पॉपलेशन क्या आहे बहुत जादा है इवन आप देख लो इंडिया में बिग तो से चालिस साल तक के लोग मारे या तीस साल तक के लोग बहुत जाद हैं बंगला देश और मेक्सिको की भी एज पिरामिड सेम है इसी तरह से इवन देखो बंगला देश कितनी अच्छी एकनोमी मतब की तर ग्रोथ रेट कर रहा है अच्छी तरह से पॉपलेशन के आउट के जहां पर ग्रोथ नहीं हो रही है और इस पिरामिड इस बैल शेपड एंड रिदूस्ट टॉप और देखो ऐसे उनका ऐसे है बैल में उता घंटा टाइप तो इनका ऐसे है उपर इनकी कम है मतब की 60 यह सोले वह सब इस शोज बर्थ और डैथ रेट और आलमोस्ट इक्वल इसका मतब क्या है बर्थ और डैथ रेट क्या है एक्वल है टू और नियर कॉंस्टेंट पोपुलेशन और सब दुनिया में कॉंचे वह देश है जहां पर घट रहा है तो वह जपान है जपान पिरामिड हैजर नेरो बेस एंड रिदूस टोप आप रहा है जीका में में जएजवैल पान हेजर फोपुलेशन ग्रोथ और नेरो और सब्सटर शोदू और फोपुलेशन ग्रोथ कैसे निकंटते हैं जैसे स्थाव माननों यह ना पे और अपर दूप भंचे तो देखो पुलेशन ग्रोथ यहां पर क्या होई जीरो होई क्योंकि इन दो को replace ये दो लोग कर देंगे तो यहां पर population growth जीरो और negative कब होती है मान लो ये दो है और इनके आगे एक बच्चा है तो अब दो लोग चाहेंगे जब तो उनकी जगह कौन लेगा एक बच्चा ये होती है negative और positive क्या होती है जैसे दो लोग है और उनके आगे त एजिंग पोपूलेशन एजिंग पोपूलेशन शेयर ओफड़ जैयर्व दा ओल्डर पूपूलेशन विकम लार्जर और तरहे देज़र और यह बढ़री है क्योंकि है शिस्टम सिटर रहा है तो उनका अर्व रुप्त बढ़ रहा है जिस दो फिदो मिनन आव फेंटीये सेंचुरी ये 20 वी शतापती का मतब एक नया कंसेप्ट है इन देवलप्ट कंट्रीज पुपुलेशन इन हायर एज ग्रूप है इंक्रीज दू इंक्रीज इन लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्योंकि बढ़ा है अगर आप इंडिया का चाहती के वक्त लाइफ एक्सपेक्टेंस इन देवीजन और अब इन डाइफ एक्सपेक्टेंस के मतब कि कितने लोग उस इलाके में रह रहे हैं काओं में कितने हैं या शैर में कितने हैं because rural and urban lifestyle differs from each other in terms of their livelihood and social condition के बेज़ में गाउं के लोगों का रहने का तरीका कमाने का तरीका जीवन जीने का तरीका अलग होता है किसके कंपरिजन में शहर के लोगों की कंपरिजन में डा Perry जैसे गाउं के लोग में प्रायम्री अक्तिविटी करते है खेती पर शहर के लोग में अधार कि काम क्या करते है आम तोरके सर्विस सेक्टर में इन्वाल में या सेल्फ एंप्लोइड है दा एज इस्ट्रक्चर डेंसिटीव ओपोपुलेशन एंड लेवल ओफ डेवलोप्मेंट वैरी बिट्विन रूरल और अर्बन एरिया के बीच में इसमें क्या हो सकता है अंतर वैयेशन हो सकते हैं दा क्राइड एर्यडीया फोर मेजरिंग रूरल एर्वन पोपुलेशन वैरी फरों कंट्री टो कंट्री किसी देश में गाउं में लोग जाता रहते हैं जैसे इंडिया की बात करें तो हमारे रूरल पोपुलेशन फोटीएट पॉइट पॉइट नाइन परसेंट डेर्ट्ल सब्सक्राइब और जाता है तो वह अर्बन प्यूर Entãoot लोग रहेंके लिए इनव्राइबड हैं language आंड लाज है रोजी रोटी मेंगामील कि इन अर्बन एडिया मेजोरिटी ओधा यसे इम्प्राइमरी अक्ति शेहरों में आप को बताया मेजोर्टी किसमें लगी हिस्ते है नाोनवी अक्ति में हिंध्यूनुटी जैसे आप कह सकते हैं जोब te Sports में हैं , इंडस्ट्री बहुत सारे लोजगार के साथ अने विलेबल होते हैं अर्बन एरिया में तो इसलिए वो सब उसमें है और पर रूरल एरिया में में सोर्स ओफ लेवलियूड क्या होता है एकर गल्चर सेक्टर या डैरी फिशिंग माइनिंग इन वेस्टें कंट्रिज मेर्स अमोर दें फिमेल्स इन अलवनेर, इन कंट्रीज लाइक नेपाल, पाकिस्तान, इंडिया, दा केसिज रिवर्स, हमारे हाँ केस क्या है, उल्टा है, हमारे हाँ फिमेज कम है और मेज जाता है, लिटरेसी, साक्षरता की कितने पडेलिक हैं, लोग देखो, एक देश के लोग जितने जादा पडेलिक ह होते हैं, वो देश होता जादा तरक्षी करता है, क्योंकि उस टाइम पडेलिके लोग देश के लिए गूड हुमन कैपिटल होते हैं, लिटरेल पॉपुलेशन ओपकंट्री इस एन इंडिकेटर ओफ इट्स शोशो एकोनोमिक डेवलप्मेंट की एक देश की तरक्षी कर इस एक पतार चाहिए, लोगों का जीवन जीने का इस तर क्या है, लोगों का शोशल स्टेटस क्या है, समाज में उनका मतब की अस्तितु क्या है या उनकी रेस्पेक्ट क्या है, और फी मेल्स, एवेलिबिलिटी औफ एडुकेशनल फैसिलिटी इस कितनी बड़िया उनको है मेर्स को या फी मेर्स को और पॉलिक गवर्मेंट की योजनाए किया है हमारी गवर्मेंट के एजुकेशन को दीरे दीरे अच्छा बनाने के लिए बहुत मतब पैसा खरच कर रही है इन इंडिया, इंडिया के अंदर लिटरेसी रेड डिनोट्स अबव सेवन इयर्स जो भी साथ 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 से उपर की पोपिलेशन है वो इसमें काउंट होती है वो इस एबल तो लीड एंड राइट इसको हम लिटरेसी रेड मान लेते हैं कि जो साथ साथ से उपर के हैं पढ़ना लिगना जानते हैं थोड़ी बहुत मैथ की प्रोब्लम अर्थमेटिक प्रोब्लम को सोल्ड कर सकते हैं जम प्लस माइनस सब्स्ट्रक्शन एडिशन वो सब उक्पेशनल इस्ट्रक्शर तवर्किंग पॉपुलेशन मतब उक्पेशनल इस्ट्रक्शर का मतब होता है जी पॉपुलेशन इन वहां तो किस में मतब कि वर्किंग फोर्स लगी होई किस फिल्ड में The Working Population Age Group Between 15 to 59 मैं आपको बता तिया क्यों लिया है तो हम ने एच लेक से पार्ट इन दा वैडेस ओकुपेशन बहुत सारे टेक्स पार्ट इन दा वैडेस ओकुपेशन बहुत सारे ओकुपेशन में क्या करते हैं? काम करते हैं खेती में लगा है, कोई कहीं नोकरी कर रहा है, कोई टीचर है, कोई डोक्टर है, तो बहुत सारे सेक्टर्स में सब लोग अपनी अपनी सेवाएं दे रहे हैं। लाइक एगरिकल्चर, फोरेस्ट्री, फिशिंग, मैनिफेक्ट्रिंग, कंस्रॉक्शन, कमर्शियर ट्रांस्पोर्टेशन, सर्विसिज, कम्यूनिकेशन और अधर अन्क्लासिफाइड सर्विसिज, मैंने आपको बताया है, कि लोग इन सेक्टर्स में लगे वे हैं और अपन और क्वाटर्नेरी एक्टिविटीज कौन से होते हैं, जोब रिलेटी टू रिसर्च और डैवलपिंग आइडिया, मैंने साइंटिस्ट्स की, या रिसर्च स्कॉलर्स की, इस पॉर्स सेक्टर इस गूर्ड इंडिकेटर ऑफ लेवल ऑफ एकोनोमिक डेवलमेंट, जिस दे करते हैं, और देश में एकोनोमिक एक्टिविटीज बढ़ती हैं, तो मीदय गाईज आपको इचर्टर समझ में आया होगा, हमारे काम को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजेगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा, और हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा, और अगर आपकी कोई क्वैरी है, तो आप कमेंट बोक्स में में बता दीजेगा, हम उसका अंसर देदेंगे, और देखें, अगर किसी पॉइंट्स के दुआरा आप हर्ट होएं, तो उसके लिए हमारी कोई इंटेंशन नहीं, आपको किसी भी पॉइंट से ह हर्ट करनेगी, कई भार पॉइंट्स ऐसे होते हैं, जिनके एक्स्पलिनिशन क्या होती है, थोड़ा सा इमोशन को हर्ट कर देते हैं, तो आप उसको एजिली लीजेगा, एजा स्टुडेंटी है, ठीक है स्वस्त रहिए, मन लगा कर बढ़ाई कीजे, कोई क्वैरी है कि इ में बता देना, धन्यवाद स्टुडेंट